नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बिजनेस की बात प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ वंदना शर्मा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बारह जून यानी शुक्रवार को जीएसटी परिषद की चालीसवीं बैठक में हिस्सा लिया। आपको बता दें कि कोरोना वायरस के संकट के बाद ये जीएसटी काउंसिल की पहली बैठक हुई। इस बैठक में जनता को राहत पहुंचाने के लिए कई कदम उठाए गए। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा कि जुलाई दो हज़ार सत्रह से लेकर जनवरी दो हज़ार बीस तक की अवधि में जितने भी लोगों ने जीएसटी रिटर्न फाइल नहीं किया है और जिन पर कोई टैक्स बकाया नहीं है, उन्हें अब रिटर्न फाइल करने पर कोई लेट फीस नहीं देनी होगी। इसके अलावा जुलाई दो हज़ार सत्रह और जनवरी दो हज़ार बीस के बीच के लिए जिन कारोबारियों पर टैक्स की देनदारी है, उनके लिए मंथली सेल्स रिटर्न फाइल ना करने पर लेट फीस अधिकतम पाँच सौ रुपये देनी होगी। वहीं इस अवधि के लिए लंबे जीएसटी रिटर्न कारोबारी एक जुलाई से तीस सितंबर दो हज़ार बीस के बीच रिटर्न फाइल कर सकते हैं। वित्त मंत्री ने कहा कि पाँच करोड़ रुपए के कुल टर्नओवर वाले छोटे करदाता जो फरवरी, मार्च और अप्रैल दो हज़ार बीस के जीएसटी रिटर्न छह जुलाई तक नहीं भरेंगे, उन्हें सितंबर तक सालाना नौ फीसदी ब्याज दर के साथ रिटर्न भरने की छूट होगी। आपको बता दें कि पहले ब्याज दर अठारह फीसदी तय थी। वहीं ऐसे टैक्स पेयर्स जो उस स्थिति में लेट फीस और ब्याज नहीं भरना होगा, जो इस वर्ष मई, जून और जुलाई के महीने में सप्लाई प्रभावित होने के कारण सितंबर तक G S T R three B भर देंगे। G S T R three B के लिए एक नया विंडो भी बना है, जिसके जरिए इस फॉर्म को फाइल करने की अवधि एक जुलाई से तीस सितंबर के बीच कर दी गई है। आपको बता दें कि टैक्स कलेक्शन में कमी और जीएसटी रिटर्न दाखिल करने की तारीख आगे बढ़ाने की वजह से सरकार ने अप्रैल और मई महीने के जीएसटी संग्रह के आंकड़े जारी नहीं किए हैं। इससे पहले मार्च महीने में जीएसटी कलेक्शन घटकर सत्तानवे हजार पाँच सौ सत्तानवे करोड़ रुपए रह गया था। बीते दिनों वित्त सचिव अजय भूषण पांडे ने बताया था कि जीएसटी कलेक्शन के आंकड़ों पर सही तस्वीर तीस जून तक ही मिल पाएगी। वहीं जीएसटी काउंसिल की सबसे बड़ी चिंता जीएसटी कलेक्शन में कमी आई है, क्योंकि काउंसिल को राज्यों को भी उनका भारी भरकम हिस्सा देना है। आपको बता दें कि इससे पहले जीएसटी काउंसिल की बैठक चौदह मार्च को हुई थी, जहां वित्त मंत्री ने कहा था कि केंद्र सरकार मुआवजे की जरूरत को पूरा करने के लिए काउंसिल की ओर से बाजार से कर्ज चुकाने की कानूनी वैधता पर गौर करेगी। इसके अलावा जीएसटी कानून के तहत राज्यों को एक जुलाई दो हज़ार सत्रह से जीएसटी के क्रियान्वयन के बाद पहले पांच साल तक राजस्व नुकसान की भरपाई की गारंटी दी गई है। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत करें। साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, जिससे आपको हर अपडेट की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए OkCredit.
OkCredit, भरोसा व्यापार का।